चतिस गड़ के गरिया बंद जीले से एक ठगी का बड़ा मामला सामने आ रहा है जहां वेंटिलेटर टीचर न्यूक्ति के नाम 332 पंचायतों में 6000 से भी जादा बेरोजगारों से रजिस्टेशन शुल्क के नाम पर एंजीयों ने 90 लाग से जादा जमा करवा दिये हैं और अब न्यूक्ति पत्र दिये बगार संचालक संपर्क से बाहर हो गए जिससे बेरोजगार अपने आपको ठगा महसूस कर रहे हैं जिसको लेकर आज पीडिता ने लिखित में स्पी से शिकायत की है स्पी ने मामले का संग्यान लेते हुए गंबीरता से जाज शुरू कर दी है जानकारिक एनुसार स्वामी विवेकानंद एजुकेशन चेरिटेबल ट्रस्ट नाम के एक कथित एंजीयो अपने आपको भारत सरकार से मानिता प्राप्त होना बताया और कहा कि संस्था मांसिक रूप से कमजोर वर सरकार स्कूलों से कमजोर पढ़ाई करने वाले बच्चों के लिए वाडरों में अतिरिक्ट कलास लगा कर निशुल्क शिक्षा परदान करेंगी जिसमें उसने कहा कि शुरुवात की दो महीनों में 32 रुपए फिर 45 रुपए तक का मान्दे वेंटिलेटर शिक्षिकों को दिया जाएगा जिसको लेकर संस्था ने जोइन कराने के लिए महज 1550 रुपए संस्था के खाते में जमा कर सदस्ता लेने की पातरता अनिवार्य की वाहीं ब्लोक वजिलास्तर के अफसरों को कुछ महीने का वेतन भी दिया गया जिससे उनका विश्वाश बना रहे लेकिन अपिछले चार महीने में जिले के पांच विकास खंड के 332 पंचायत से 6,000 बेरोजगारों से प्रती पंजियन 1550 रुपए के दर पर 90 लाख रुपए से जादा रकम खाते में जमा करवाली गई और महीने भर बात भी जोइनिंग लेटर नहीं पहुँचाया तो जिले में स्कीम लोंच करने वाले भूवनेश्वर और इसा निवासी आनंद पात्रा स्थान्ये सहयोगी भोला राम धुरूब व चैत राम साहु से पीडितों ने संपर्क किया आनंद से संपर्क करने के बाद ठगी के शिकार होने की आशंका पर बेलंत राम चंपक खिलेश्वर फर्स राम समेट 15 से 20 पीडितों ने 9 फरवरी को एसपी एम आर आहिरे के नाम ग्यापन सोब कर जाज की मांग की मामले में एसपी सुखन नंदन जाठोर ने कहा कि शिकायत पर गंभीरता से जाज शुरू कर उचित कारेवाही की जाए ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद लुष ग्रीन लाऊंट सेट अट लाइट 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 अपरफेट वेदिंग लाइट वेडिंग लाइट अपार्फेट लाइट राज गराना अ जोती गारण अजब्सक्राइब